दोस्तों Samsung Galaxy M13, यह आपको rebrand version कहा जा रहा है कि जो पिछले साल launch किया गया था M23, यहाँ पर features और design आपको same तो design आपको मिले गई ही, लेकिन अगर हम features के लिए बात करेंगे तो आपको M12 के तरह ही दिखेगा, यहाँ पर दो phone exist करते हैं, एक तो 23 का design है rebrand और फिर उसके बाद M12 का आपको features में साथ साथ में दे रहा है, जहां तक देखा जा रहा है कि यह officially तरीके से images को share किया है, जो कि अच्छी design लग रही है, M23 की तरह ही है, यह same same, और बाकी हम देखते हैं, इसमें क्या कुछ features और भी add है हुए है, तो अपगरेशन के मामले में अगर हम बात करेंगे, तो अपगरेशन भी आपको कमाल करें, लेकिन यहां पे एक बार देख लेंगे कि वाकही में यह चीज कितना कुछ upgrade किया गया है, जैसे कि बात कर रहे हैं कि Samsung Galaxy M13 के लेकर, तो यहां पर पता चल रहा है कि आपको सबसे पहले जो display दे रखका है, display की बात अगर हम क आएगा, और जहां तक यह भी अगर हम पता करें कि इसके जो भी certification websites पे है, और फिर इसके features यह आपको पता चल रहा है, यह आपको पता चल रहा है, तो जहां तक आपको लग रहा है कि जो Samsung Galaxy F13 है, उसके सेम सेम चीज़ें आपको यह मिलने वाली है, सेम rebrand version है, और हो नहो यह कैसा हो कि आपको design F23 का दे रहा है, और F13 के आपको specifications of features दे रहे हैं, यह सारी चीज़ें प्राइस की जहां तक बात हो रही है, यह आपको लग लग 12-13,000 रुपे के आजपास में होगी, यहाँ पर सिंगल देगा, 4GB RAM के साथ देगा, 64GB का storage होगा, और भी यहाँ पर एक report की हिसाब से बता चल ला है, कि आपको कहीने कहीं 6GB RAM के साथ 128 का storage दे रहा है, तो लेट सी एक बार देखते हैं, कोई एक officially अगर आता है rumors, कहने का मतलब है strongly, तो उसको जरूर हम share करना चाहे यूटूब के stories से, या फिन Instagram के stories से, तो फिलहाल के लिए ये price 12-13,000 रुपे हैं, अगर वो 6GB तक अगर इसका बढ़ता है, stories तो आपको लगबच 14,000 रुपे के आस-पास हो सकती है, लेकिन अगर 90-100 display rate हुआ तो, अगर नहीं तो 12-10 तक तो रहना तैं है, दोस्तों बस उम झाल